हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में क्लास इलेवेंथ वर्कशीट का सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं। ये आपकी भूगोल की वर्कशीट है और आपको बता दें ये आपकी 19 अगस्त की वर्कशीट का सॉल्यूशन आप देख रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है भूकंप के प्रकार, ये पार्ट सिक्स है। इसका फुल सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। चलिए पहला क्वेश्चन है, लावा को परिभाषित करें। तो पहले क्वेश्चन का आंसर है आप यहाँ पर देख पाएंगे, लावा क्या होता है। लावा एक पिघली हुई चट्टान अर्थात मैग्मा का धरातल पर प्रकट होकर बहने वाला भाग है। ये ज्वालामुखी उद्गार द्वारा बाहर निकलता है और आग्नेय चट्टानों की रचना करता है। ज्वालामुखी से निकलने निकले लावा से बेसाल्ट चट्टानों का निर्माण हुआ है, जिनके निचादन से प्रायद्वीपीय पठार का निर्माण हुआ है। इस प्रकार से आपको लावा के बारे में बता देना है। लावा एग्जैक्ट होता क्या है, ये क्वेश्चन बनता है। तो ये जो ज्वालामुखी द्वारा जो लावा बहता है, आपने सुना होगा कि ये लावा निकल रहा है ज्वालामुखी से। तो जो ज्वालामुखी द्वारा जो निकलने वाला होता है उसे ही हम लावा कहते हैं। तो ये पहले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर कंप्लीट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, मैग्मा क्या है। यहाँ पर आपने पहले ही क्वेश्चन में थोड़ा मैग्मा के बारे में पढ़ लिया होगा, मैग्मा है ना। तो दूसरा क्वेश्चन इसी पर डिपेंड है, मैग्मा। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं, मैग्मा क्या है। मैग्मा चट्टानों का पिघला हुआ रूप है। लावा क्या होता है, जो पिघला हुआ रूप आता है ना वह होता है, और मैग्मा चट्टान जो पूरा चट्टान पिघल जाती है मैग्मा कहलाता है, जिसकी रचना ठोस, आधी पिघली अथवा पूरी तरह पिघली चट्टानों के द्वारा होती है और जो पृथ्वी की सतह के नीचे निर्मित होता है। मैग्मा के बाहर निकलने वाले रूप को लावा कहते हैं। तो यहाँ से आपको लावा समझ में आ गया होगा। पहला क्वेश्चन अगर चाहें तो आप यहीं से बना सकते हैं कि लावा किसे कहते हैं, तो आंसर ये कि मैग्मा के मैग्मा के बाहर निकलने वाले रूप को लावा कहते हैं। और ये मैग्मा किसे कहते हैं, ये
क्या आपको डाउट आते हैं? तो फाइव सेकेंड के साथ डाउटनट के साथ करो ना आउट। बस आपने क्वेश्चन की फ़ोटो कीजिए, उसे क्रॉप कीजिए और फाइव सेकंड के अंदर उसका video solution मिल जाएगा। चाहे आपका सवाल हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या फिर CBSE board, UP, Maharashtra या किसी भी अन्य स्टेट का क्वेश्चन हो, या फिर सिक्स से ट्वेल्थ तक IIT-JEE Mains का हो, तो उसका सभी का सॉल्यूशन मिलेगा मात्र आपको फाइव सेकेंड का। और आपको यहाँ पर वीडियो लेक्चर मिलेंगे, Class 6 से ट्वेल्थ तक Daily Live Classes चल रही हैं। ये आपकी क्लासेस English हिंदी दोनों माध्यम में चल रही हैं। तो अभी download kijiye Doubtnut App को, लिंक डिस्क्रिप्शन।
ये चट्टानों का पिघला हुआ रूप है। ये दोनों क्वेश्चन आपको इसी पैराग्राफ में कंप्लीट हो जाते हैं। पर ये आपके नॉलेज के लिए मैंने यहाँ पर दिया है कि जो मैग्मा होते हैं वो शीतलन द्वारा आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। जब मैग्मा जमीनी सतह के ऊपर आकर लावा के रूप में ठंडा होकर जमता है तो बहिर्वेदी, और जब सतह के नीचे हो ही जम जाता है तो अंतर्वेदी आग्नेय चट्टानों का निर्माण करते हैं। यानी बाहिर्वेदी चट्टानों कब और आग्नेय अंतर्वेदी चट्टानों कब निर्माण करते हैं, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए, सक्रिय ज्वालामुखी का वर्णन करें। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी भूवैज्ञानिकों में सक्रियता को लेकर मतैक्य नहीं है, लेकिन अगर कोई ज्वालामुखी वर्तमान में या फट रहा हो या उसकी जल्द ही फटने की आशंका हो या फिर उसमें गैस रिसने, धुआं या लावा उगलने या भूकंप आने जैसी सक्रियता के चिन्ह हों तो उसे सक्रिय माना जाता है, जिसे हम सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। इस प्रकार से यह क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रसुप्त ज्वालामुखी की विशेषताएं लिखिए। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर देखने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन को प्रेस करते हैं तो जब भी हम क्लास इलेवेंथ की सॉल्यूशन की वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगी, इसलिए बेल आइकन के बटन पर भी आप फिर क्लिक कर लें। चलिए इसका आंसर देखते हैं। प्रश्न क्रमांक चार का आंसर यहाँ पर देखते हैं। प्रसुप्त है ना, प्रसुप्त लावा, तो ये आपका सक्रिय ज्वालामुखी, ये आया प्रसुप्त ज्वालामुखी। तो ये क्या होता है, प्रसुप्त ज्वालामुखी यानी डोरमेंट वोल्केनो में उद्धार के पश्चात पुनः उद्धार की संभावना नहीं रह जाती, किंतु अचानक ही उससे पुनः उद्धार हो जाता है। मतलब प्रसुप्त ज्वालामुखी ऐसे होते हैं, इन इनमें उद्धार की तो संभावना नहीं रहती, लेकिन अचानक मतलब ये अचानक से उद्धार हो जाते हैं। ऐसे ज्वालामुखी के बारे में अभी ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पाई है। ओके, तो इस प्रकार से आपको ये प्रसुप्त जानकारी जो है आपका यहाँ तक इतना कंप्लीट हो जाता है। फिर इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट है कि ज्वालामुखी कुंड का वर्णन कीजिए। तो चलिए ज्वालामुखी कुंड कुंड का वर्णन देख लेते हैं। ज्वालामुखी कुंड, जब किसी ज्वालामुखी से मैग्मा भंडार भूपटल से पुनः प्रभावित होता है तब ज्वालामुखी के ढहने से बहुत विशाल बेसिन आकार के क्रेटर का निर्माण होता है, जिसे ज्वालाकुंड कहते हैं। ये ज्वालामुखी के शीर्ष, जहां मूल शीर्ष एक रिक्त कोष्ठ के नीचे ढहता है, पर बनता है। इस प्रकार से ये कर लेना आंसर। इस प्रकार से क्लास इलेवेंथ भूगोल की ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।